हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपके साथ हूँ स्टैंडर्ड सेवन का practice set 36 को लेकर। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है सिंप्लीफाई। इक्वेशन दिए हैं, दो इक्वेशन, उनकी सब्सट्रैक्शन करनी है एंड उसके लिए ऑप्शंस भी दिए हैं one two three and four. तो देखो फर्स्ट इक्वेशन क्या है, three x minus eleven y, और दूसरा जो इक्वेशन है उसमें एक्स टर्म जो दी है वो एक्स टर्म फर्स्ट इक्वेशन में एक्स टर्म जो है उसके नीचे ही आनी चाहिए। जैसे हम यूनिट प्लेस के नीचे यूनिट प्लेस, टेन प्लेस के नीचे टेन प्लेस राइट कर लेते हैं वैसे ही। तो यहाँ पे सेवेंटीन एक्स, यहाँ पे प्लस साइन है और thirteen y, okay, y term के नीचे वाई टर्म, एक्स टर्म के नीचे एक्स टर्म, इनकी सब्सट्रैक्शन करनी है, आंसर माइनस साइन देना है। और यहाँ पे सेकंड इक्वेशन के बाद थोड़ी सी स्पेस छोड़कर यहाँ पे नीचे लाइन दे दे देनी है, क्योंकि हमें यहाँ पे साइन चेंज करके बाद में उसको सॉल्व करना होता है। जब हम दो इक्वेशन की सब्सट्रैक्शन कर लेते हैं तब हमें सेकेंड इक्वेशन जो है उसके साइन चेंज करके लेने होते हैं। यहाँ पे प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये सेवनटीन एक्स ये प्लस है, ओके, साइन नहीं रहता है तो वो प्लस ही रहता है, वो माइनस हो जाता है। अभी देखो हमें पता है अगर दो निगेटिव नंबर है, चाहे वो माइनस हो चाहे वो प्लस हो, उनकी ऑलवेज होती है एडिशन, और दो डिफरेंट साइन हो माइनस प्लस और प्लस माइनस, उनकी होती है सब्सट्रैक्शन। डिफरेंट साइन की सब्सट्रैक्शन, सेम साइन की एडिशन होती है। तो देखो यहाँ पे इलेवन वाई थर्टीन वाई, ये दोनों सेम साइन है, उनकी एडिशन होगी। थ्री प्लस वन फोर हो गए, वन प्लस वन टू, और ये y as it is twenty four y. अभी इन दोनों में थर्टीन बड़ा इंटीजर है, उसका माइनस साइन है, आंसर को भी माइनस साइन आएगा। ये थ्री एक्स प्लस है, नाइनटीन एक्स ये माइनस है, ये दोनों डिफरेंट साइन है, प्लस माइनस डिफरेंट साइन, उनकी सब्सट्रैक्शन होती है। तो सेवनटीन में से थ्री सब्सट्रैक्ट हो गया, यहाँ पे फोर्टीन रह गया, और ये एक्स एज इट इज. इन दोनों में बड़ा इंटीजर सेवनटीन है, उसका माइनस साइन है, आंसर का भी माइनस साइन आएगा। अभी देखो ये आंसर दिए गए ऑप्शन में कहाँ पे है, हम देख लेते हैं, वही ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। तो फोर्टीन एक्स कहाँ पे है, fourteen x minus fifty four y, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है। तो यहाँ पे देखो लास्ट वाला जो ऑप्शन है वहाँ पे अगर टू सेवन ज़ार फोर्टीन आ जाएगा और ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर आ जाएगा। मीन्स what, इन्होंने क्या किया है, जो आंसर आया है उस आंसर में फोर्टीन एंड ट्वेंटी फोर ये जो नंबर है उन दोनों नंबर में टू कॉमन मिल जाएगा, उन दोनों में से टू कॉमन निकाल लिया है। सो देखो ये आंसर क्या है, minus fourteen x minus twenty four y.
इन दोनों में कॉमन टू निकाल लिया, टू कॉमन निकाल, माइनस टू कॉमन निकाले। ओके, दोनों भी जगह माइनस साइन है, माइनस भी कॉमन निकाल लिया, ये भी नंबर टू से डिवाइड होता है, ये भी नंबर टू से डिवाइड होता है, तो टू भी कॉमन निकाल लिया। अभी इन इस फोर्टीन को टू से डिवाइड करने के बाद यहाँ पे सेवन आंसर आएगा, सेवन एक्स आंसर आएगा। ओके, और इस ट्वेंटी फोर को टू से डिवाइड करने के बाद यहाँ पे ट्वेल्व ये आंसर आएगा और ये y as it is. Minus sign तो कॉमन निकाल लिया है तो अंदर का आंसर आएगा प्लस साइन रहेगा, तो इसीलिए यही हमारा ऑप्शन है करेक्ट आंसर। सो कौन सा ऑप्शन है? Option four will be a correct answer. Example number two है, the product of twenty three x square y cube z and minus fifteen x cube y z square is. इन दोनों का प्रोडक्ट क्या आता है वो हमें निकालना है। यहाँ पे ऑप्शंस भी दिए हैं, ऑप्शंस भी दिए हैं, फिर भी हम हमें सॉल्व करके देखना ही होगा, तभी हम करेक्ट आंसर बता सकते हैं। तो देखो twenty three x square y cube z multiplied by minus fifteen x cube y z square. Okay, इन दोनों के हमें मल्टीप्लिकेशन करनी है। तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री और फिफ्टीन ये दोनों नंबर हैं, पहले हम नंबर ले, लेंगे मल्टीप्लिकेशन करते टाइम। यहाँ पे twenty three multiply by minus fifteen आ जाएगा। उसके बाद एक्स स्क्वायर है, इस एक्स क्यूब है वो ली। अभी यहाँ पे वाई क्यूब है, यहाँ पे वाई है, तो y cube multiply by y लेंगे। उसके बाद जेड, ये यहाँ पे जेड है, यहाँ पे जेड स्क्वायर है, वो ले लिया हमने। ओके, अभी देखो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टीन करना है, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टीन करना है और जो आंसर आएगा उसको माइनस साइन देंगे, क्योंकि दो डिफरेंट साइन नंबर की हम मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं तो आंसर में भी माइनस में ही आएगा। ओके, तो यहाँ पे फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फिफ्टीन का फाइव यहाँ पे कैरी वन आ गया, फाइव टू ज़ार ten, ten plus one eleven हो गया, इलेवन। और अभी हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन थ्री ज़ार थ्री, वन टू ज़ार टू। ओके, इनकी एडिशन की फाइव फोर एंड थ्री आ गया, थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव आ गया, थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव और उसको हमें माइनस साइन देना है। X square and x cube, ये टू प्लस थ्री कितने हो गए, फाइव हो गए, तो एक्स रेस टू फाइव आ गया। ओके।
उसके बाद y क्यूब एंड y, यहाँ पे y का कोएफिशिएंट यहाँ पे को ऊपर कोई नहीं है, मीन्स व्हाट y वन ही है। सो ये one y multiply by three y, y raise to four आ गया, y raise to four. Z multiplied by z square, square and ये वन, ये वन एंड टू क्या हो गए, थ्री हो गए, so z raise to three आ गया। ओके, ये आ गया आंसर। वो कौन से ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिया है, तो हमारा option number first will be the correct answer. Question number three में फर्स्ट नंबर एग्जाम्पल है, इसको सॉल्व करना है हमें। सॉल्व करना है मीन्स व्हाट, यहाँ पे जो एक्स जो दिया है उसकी वैल्यूज निकालनी है। सो देखो इसके साथ जो पहला ये जो नंबर है ये प्लस में है, इसको हम इस साइड में शिफ्ट कर देंगे, वो माइनस हो जाएगा। ओके, तो देखो four x is equal to nine by two minus one by two, ये वन बाय टू यहाँ पे प्लस था, उसको हमने राइट साइड में शिफ्ट कर दिया, वो वहाँ पे माइनस वन बाय टू हो गया। और यही स्टेप्स आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, देखो यहाँ पे और लिख लेती हूँ, क्योंकि क्या हो जाता है कभी-कभी बच्चों को स्कूल में अलग स्टेप से सिखाया जाता है, ये स्टेप समझ में नहीं आती है, पर बोथ स्टेप से आंसर सेम आ जाता है। देखो यहाँ पे ये वन बाय टू प्लस में है, subtract minus one by two on both side, ये स्टेप की, तो क्या आ जाएगा four x plus one by two minus one by two is equal to nine by two minus one by two, minus one by two minus one by two, both side में हमने क्या किया, सब्सट्रैक्ट किया, तो यह minus one by two plus one by two cancel हो जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ कौन सी टर्म रहेगी, four x is equal to, अभी नाइन बाई टू में से वन बाई टू सब्सट्रैक्ट किए तो एट बाई टू ये आंसर आ जाएगा। ओके, और यही आंसर सेम यहाँ पे भी आ जाएगा। देखो कैसे, फोर स्टेप फोर एक्स तो एज इट इज रहेगा, is equal to nine, nine by two में से वन बाई टू सब्सट्रैक्ट किया है, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, हम न्यूमरेटर की सब्सट्रैक्शन करेंगे, सब्सट्रैक्शन के बाद आंसर एट आता है, डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर सेम है तो वो लिखेंगे, सो एट बाई टू आ गया। देखो four x is equal to eight by two, four x is equal to eight by two, कौन सी भी स्टेप से आप करोगे ना आंसर सेम ही आ जाएगा। देखो इसके आगे हम सॉल्व करेंगे। अभी एट ये टू से डिवाइड हो जाता है, एट को हम टू से डिवाइड करेंगे, two one dot two, two four jar eight, तो यहाँ पे फोर एक्स की वैल्यू फोर आ गई, तो four x is equal to four लिखेंगे हम। अभी एक्स की वैल्यू निकालनी है तो फोर को हम उस साइड में शिफ्ट कर देंगे, फोर यहाँ पे एक्स के साथ मल्टीप्लाई है, वहाँ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो x is equal to four upon four आ गया, तो फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई, x is equal to one ये वैल्यू आ गई। और इसको भी आगे सॉल्व किया तो सेम आंसर आएगा, क्योंकि यहाँ पे स्टेप भी सेम आई है।
एग्जाम्पल नंबर सेकेंड है थर्ड नंबर क्वेश्चन में। तो यहाँ पे देखो इसको भी हमें सॉल्व करना है, तो यहाँ पे हम y की वैल्यू निकालेंगे। सो y के साथ जो नंबर है plus five, subtract minus five on both side, यहाँ पे प्लस है इसलिए subtract minus five on both side करेंगे। So ten minus five is equal to two y plus five minus five आ गई। Okay, so plus five minus five cancel हो गया, टेन में से फाइव सब्सट्रैक्ट हो गया तो यहाँ पे फाइव रह गया, five is equal to two y, ये स्टेप्स आ गई। अभी y की वैल्यू निकालनी है तो y के साथ जो नंबर है टू, उसको हम इस साइड में शिफ्ट करेंगे। ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई है, यहाँ कर डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पे सिर्फ y रहेगा, टू को हम इस साइड में शिफ्ट कर लेते हैं। सो टू यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा तो फाइव बाय टू ये आ गई y की वैल्यू। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, therefore y is equal to five by two. Okay, question number three में थर्ड नंबर एग्जाम्पल है, इसको अभी हमें सॉल्व करना है। तो यहाँ पे हम इस m की वैल्यू निकालेंगे। यहाँ पे माइनस फोर है इसलिए हम क्या करेंगे, add plus four on both side करेंगे। तो दोनों साइड में प्लस फोर ऐड कर लिया, स्टेप्स आ जाएगी five m minus four plus four is equal to one plus four. यहाँ पे क्या किया हमने, adding plus four on both side. Okay, so यहाँ पे minus four plus four cancel हो जाएगा, तो यहाँ पे फाइव एम ही रहेगा, is equal to one plus four five हो गया। तो यम की वैल्यू निकालनी है तो फाइव को हम उस साइड में शिफ्ट कर देंगे, ये फाइव यहाँ पे मल्टीप्लाई है यम के साथ, वहाँ जाकर डिवाइड हो जाएगा। M is equal to five upon five, ये स्टेप आ जाएगी, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। तो यहाँ पे one upon one means what, one he answer आ गया। तो m is equal to one, ये आ गई m की वैल्यू। सो हो गया हमारा equation solve. Okay, question number three में फोर नंबर एग्जाम्पल है, six x minus one is equal to three x plus eight. तो यहाँ पे बोथ साइड में एक्स टर्म दी गई है, यहाँ पे भी हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, पर हमें पहले क्या करना होगा, दोनों साइड में जो एक्स टर्म है उसको एक साइड में लाना होगा, दोनों साइड में जो नंबर है उनको एक साइड में लाना होगा। तो यहाँ पे पहली टर्म एक्स है, तो इस थ्री को हम इस साइड में, थ्री एक्स को हम इस साइड में लेकर आते हैं। ये थ्री एक्स यहाँ पे प्लस है, यहाँ आकर माइनस हो जाएगा। तो क्या स्टेप आ जाएगी, six x minus three x, और यहाँ वन यहाँ पे माइनस है, वहाँ जाकर प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे प्लस एट प्लस वन यह रहेगा। ओके, सिक्स एक्स में से थ्री एक्स सब्सट्रैक्ट हो गया तो थ्री एक्स ही रहेगा, is equal to eight plus one क्या हो गए, नाइन हो गए, तो यहाँ पे नाइन आ गया। उन दोनों को प्लस ही साइन है तो नंबर को साइन नहीं दिया तो भी चलेगा, क्योंकि जिस नंबर को साइन नहीं रहता है वो प्लस ही रहता है। अभी यहाँ पे क्या है, एक्स की वैल्यू निकालनी है तो को थ्री को हम उस साइड में शिफ्ट कर देंगे, ये थ्री यहाँ पे मल्टीप्लाई है वहाँ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो x is equal to nine upon three, ये स्टेप आ गई। थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री थ्री ज़ार नाइन। अभी फाइव नंबर एग्जाम्पल है थर्ड नंबर क्वेश्चन में, two into x minus four, ये टू इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई है, फोर एक्स प्लस टू है यहाँ पे, तो हम इस टू को ब्रैकेट में जो टर्म दी है उनसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सो टू इंटू एक्स किया तो क्या आ जाएगा, टू एक्स, यहाँ पे माइनस साइन है, two multiply by four, two four ज़ार एट, तो यहाँ पे एट आ जाएगा, is equal to four x plus two ये टर्म है। अभी देखो दोनों साइड में जो एक्स टर्म है उसको हम एक साइड में लाते हैं, नंबर टर्म है उसको हम एक साइड में ले आएंगे। टू एक्स टर्म है तो हम इस फोर एक्स टर्म को इस साइड में लेकर आते हैं, ये नंबर टर्म को हम उस साइड में शिफ्ट कर देंगे। ये two x as it is रहेगा, टू एक्स, ये फोर एक्स यहाँ पे प्लस है, यहाँ कर माइनस फोर एक्स हो जाएगा, और ये टू यहाँ पे ऐसे ही है प्लस टू, ये माइनस एट है वहाँ जाकर प्लस एट हो जाएगा। अभी देखो टू एक्स में से फोर एक्स सब्सट्रैक्ट नहीं होते हैं तो हम फोर एक्स में से टू सब्सट्रैक्ट करेंगे, जो आंसर आएगा ना उसको निगेटिव साइन देंगे, टू एक्स ही रहेगा और उसको हमें माइनस साइन देना है। अभी प्लस टू प्लस एट कितने हो गए, टेन हो गए, तो टेन ही आंसर आ गया। एक्स की वैल्यू निकालनी है तो इस टू को हम उस साइड में शिफ्ट कर देंगे, ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई है वहाँ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो x is equal to ten upon two ये नंबर आ गया। पर ये टू यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस साइन ही रहेगा। ओके, माइनस टू था पर वो मल्टीप्लाई था ना, तो वो डिवाइड हो गया, माइनस तो एज it is रहेगा। तो अभी एक यहाँ पे देखो टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन ही आ गया, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फाइव आ गई, पर वो क्या है माइनस फाइव है, क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन है ना इसीलिए, तो एक्स की वैल्यू आ गई minus five. Okay, question number three में सिक्स नंबर एग्जाम्पल है, five into x plus one is equal to seventy four. Five इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई है, ब्रैकेट में जो टर्म है उनको हम फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। फाइव इंटू एक्स किया तो फाइव एक्स आ जाएगा, प्लस साइन है, फाइव वन ज़ा फाइव आ गया। ओके, और यहाँ पे सेवेंटी फोर है, यहाँ पे ये फाइव यहाँ पे प्लस है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, subtract minus five on both side, five x plus five minus five is equal to seventy four minus five. यहाँ पे क्या किया हमने, सब्सट्रैक्टिंग minus four, sorry minus five on both side. तो क्या आ जाएगा, plus five minus five cancel हो गया, यहाँ पे सिर्फ फाइव एक्स ही है। सेवेंटी फोर में से फाइव सब्सट्रैक्ट किया तो यहाँ पे सिक्सटी नाइन आंसर आ जाएगा। एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स के साथ जो नंबर है फाइव उसको हमें उस साइड में शिफ्ट कर देना होगा। ये फाइव एक्स के साथ मल्टीप्लाई है, वहाँ जाकर डिवाइड हो जाएगा। तो x is equal to sixty nine upon five value आ गई। Okay, therefore x is equal to sixty nine upon five. Example number four है, Rakesh age is less than Sania's age by five years. The sum of their age is twenty seven years. How old are they? उनकी एज की सम ट्वेंटी सेवन ईयर्स है और यहाँ पे दिया क्या है क्वेश्चन में, राकेश का जो एज है सानिया के एज के कंपेयर में फाइव ईयर्स से लेस है। अगर हमने सानिया का एज एक्स कंसिडर किया तो राकेश का एज उससे less than five years means what, x minus five आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हम राइट कर लेते हैं, let the age of Sania is equal to x years. The age of Rakesh is equal to x minus 5 years. Okay, according to question, question के अकॉर्डिंग क्या बताया है, the sum of age of Sania and Rakesh is 27 years. उनकी एज की सम कितनी आ रही है, 27 इयर्स आ रही है। तो हम इस इंफॉर्मेशन को इक्वेशन फॉर्म में कैसे लिखेंगे, देखो सानिया का एज एक्स ईयर है, दोनों की एज की सम करनी है इसलिए प्लस लिया। राकेश का एज एक्स माइनस फाइव है, उन दोनों की सम जो है वो इक्वल टू 27 ईयर आती है। सो ये इक्वेशन फॉर्म में राइट कर लिया। अभी हम इसको सॉल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। पहले हम ब्रैकेट सॉल्व कर लेते हैं, एक्स प्लस ये x minus five is equal to twenty seven.
X plus x two x हो जाते हैं, two x minus five is equal to twenty seven. यहाँ पे माइनस फाइव है इसलिए हम क्या करेंगे, adding plus five on both side. अभी देखो two x minus five plus five, इस साइड में प्लस फाइव ऐड कर लिया, ये इक्वल टू ट्वेंटी सेवन, दोनों साइड में प्लस फाइव ऐड कर लिया। यहाँ पे प्लस फाइव ऐड किया तो हम लिखेंगे भी five on both side. Minus five plus five cut हो गया तो two x is equal to twenty seven में फाइव ऐड का हो गया, means what seven plus five twelve हो गया, ट्वेल्व का टू यहाँ पे carry one, two plus one three, thirty two आ गया। ओके, अभी एक्स की वैल्यू निकालनी है तो टू को हम उस साइड में शिफ्ट कर देंगे, सो क्या आ जाएगा x is equal to thirty two divided by two, two one ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, थ्री में से टू सब्सट्रैक्ट हो गए, वन रह गए, वन एंड टू ट्वेल्व हो गए, two six are twelve, x is equal to sixteen ये वैल्यू आ गई। अभी देखो age of Sania is equal to हमने एक्स कंसिडर किया है तो हम लिखेंगे so age of Sania is equal to x years is equal to sixteen. Okay, x की वैल्यू सिक्सटीन है तो sixteen years. Age of Rakesh is equal to x minus five is equal to sixteen minus five is equal to eleven years. Okay, अभी हमने जो वैल्यू निकाली है, सानिया का एज सिक्सटीन ईयर्स और राकेश का एज इलेवन ईयर्स, ये हमारी वैल्यू सही है या नहीं हम चेक करके देख सकते हैं। कैसे चेक करेंगे, देखो यहाँ पे बताया क्या गया है, दोनों की एज की सम ट्वेंटी सेवन है आ रही है, तो इन दोनों की सम करके देखो, सिक्स प्लस वन सेवन आया, वन प्लस वन टू आ गया, तो आ रही है ना दोनों की एज की एडिशन ट्वेंटी सेवन, तो इसका मतलब हमने जो आंसर्स निकाला है वो सही आंसर है। ओके, एग्जाम्पल नंबर फाइव है, when planting a forest the number of jambul trees planted was greater than the number of Ashoka trees by 60. If there are altogether 200 trees of these two types, how many jambul trees were planted? तो यहाँ पे jambul trees and Ashoka trees plant किए गए हैं फॉरेस्ट में। दिया क्या गया है, जाम्बू ट्रीज जो है अशोका ट्रीज के कंपेयर में 60 से ग्रेटर है एंड उन दोनों की एडिशन 200 है, दोनों ट्रीज की एडिशन 200 है। यहाँ पे हम कंसिडर कर लेते हैं, let the number of Ashoka trees planted in the forest, let the number of Ashoka trees planted in the forest is equal to x. Ashoka trees जो है वो एक्स है। जाम्भुल ट्रीज अशोका ट्रीज के कंपेयर में 60 से ग्रेटर है, तो वो जाम्भुल ट्रीज कितनी आएगी, एक्स प्लस 60 आएगी। Then the number of jambul trees planted in the forest is equal to x plus 60. Okay, according to the question, according to the question, the total number of total number of Ashoka and Jambhul trees in the forest is equal to 200. Okay, अभी हम इस सेंटेंस को इक्वेशन फॉर्म में कैसे लिखेंगे, देखो अशोका ट्रीज एक से ये हमने कंसिडर किया और अशोका ट्रीज के कंपेयर में जाम्भुल ट्रीज जो है वो 60 से ग्रेटर है, उसको हमने एक्स प्लस 60 लिखा और इन दोनों की एडिशन 200 है। ये दोनों ट्री टाइप के जो ट्री है वो 200 है टोटल। तो ये इक्वेशन फॉर्म में ऐसा आ जाएगा। पहले हम ब्रैकेट के बाहर लाएंगे, कैसा आ जाएगा, x plus x plus 60 is equal to 200। X plus x two x plus 60 is equal to 200। ये प्लस 60 है तो हम क्या करेंगे, subtract minus 60 on both side. तो कैसा इक्वेशन आ जाएगा, two x plus 60 minus 60 is equal to 200 minus 60। क्या किया हमने, subtracting minus 60 on subtracting 60 on both side. Okay, सिक्सटी से हमने बोथ साइड में सब्सट्रैक्ट किया, minus sixty plus sixty cut हो जाएगा, यहाँ पे टू एक्स ही रहेगा सिर्फ। Two x is equal to two hundred में से सिक्सटी सब्सट्रैक्ट किया तो यहाँ पे वन हंड्रेड फोर्टी ही आ जाएगा। तो देखो ये एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स को हमें इस साइड में शिफ्ट करना होगा, तो यहाँ पे एक्स रहेगा, x is equal to one hundred forty divided by two. इस वन हंड्रेड फोर्टी को टू से डिवाइड हो जाता है तो कर लेते हैं, टू वन ज़ा टू, टू के टेबल में फोर्टीन है कि यस, टू के टेबल में फोर्टीन है क्या, यस, सो टू सेवन ज़ार फोर्टीन और ये zero as it is, so seven and zero seventy, ये आ गई एक्स की value, x is equal to seventy. यहाँ पे डिनोमिनेटर वो है वन है तो वो निगलेक्ट हो जाता है, तो एक्स की वैल्यू सेवेंटीन ही है। Okay, so number of Ashoka trees in the forest is equal to x is equal to 70. Okay, number of jambul trees planted in the forest is equal to x plus 60 is equal to 70 plus 60 is equal to 130. Okay, jambul trees 130 है, अशोका ट्री 70 है, वो दोनों मिला के 200 हो जाती है। एग्जाम्पल नंबर 6 है, Shubhangi has twice as many 20 rupees notes as she has 50 rupees notes. All together she has 2700 rupees. How many 50 rupees note does she have? तो शुभांगी के पास 50 रुपीज़ की जितनी नोट्स है उसकी ट्वाइस नोट्स उसके पास 20 रुपीज़ की है। ओके, ये दिया है और उसके पास ऑल टुगेदर 2700 रुपीज़ है। तो अभी हम क्या कंसिडर कर लेते हैं, number of 50 rupees notes is equal to x. यहाँ पे हम लिखेंगे let the number of 50 rupee notes is equal to x, then the number of twenty rupee notes is equal to twenty rupees के नोट्स उसके पास फिफ्टी के कंपेयर में डबल है। फिफ्टी अगर एक्स है तो ट्वेंटी रुपीज़ की नोट्स डबल है मीन्स और टू एक्स हो जाएंगी। ओके, तो यहाँ पे हम टू एक्स लिखेंगे। फिफ्टी रुपीज़ की एक्स नोट है उसके पास और ट्वेंटी रुपीज़ की टू एक्स नोट्स है, क्योंकि ट्वेंटी रुपीज़ की नोट उसके पास फिफ्टी रुपीज़ के कंपेयर में डबल नोट्स थे, इसीलिए वो टू एक्स आ गई। अभी ये नोट्स है तो अमाउंट निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, क्योंकि उसके पास जो अमाउंट है उसकी एडिशन दी है, तो ये नोट्स की हम अमाउंट में कन्वर्जन कर लेते हैं। सो कैसे करेंगे, देखो amount of, amount of fifty rupees notes is equal to fifty rupees की नोट्स है तो फिफ्टी मल्टीप्लाई बाय एक्स करेंगे is equal to fifty x. ये रुपीज़ में आए, ओके, अमाउंट आई। अभी amount of twenty rupees, amount of twenty rupees notes is equal to rupees twenty rupees की नोट्स है तो ट्वेंटी लिया और ये कितनी है टू एक्स है। ओके, सो इनका मल्टीप्लिकेशन के बाद ट्वेंटी टू ज़ार फोर्टी, फोर्टी एक्स आ गया। ओके, मीन्स व्हाट, फिफ्टी रुपीज़ के नोट्स के जो अमाउंट है वो है फिफ्टी एक्स और ट्वेंटी रुपीज़ की जो अमाउंट है वो है फोर्टी एक्स। चलो अभी उसके पास टोटल अमाउंट कितनी है, देखो उसके पास फिफ्टी रुपीज़ की नोट्स की अमाउंट है फिफ्टी एक्स और ट्वेंटी रुपीज़ की नोट्स की अमाउंट है फोर्टी एक्स और टोटल अमाउंट है उसके पास टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड। अभी fifty plus forty ninety x हो गए। Okay, fifty plus forty ninety x हो गए, ninety x is equal to two thousand seven hundred. अभी एक्स की वैल्यू निकालनी है तो हम नाइन्टी को उस साइड में शिफ्ट कर देंगे। X is equal to two thousand seven hundred divided by ninety. Numerator का डिनोमिनेटर का एक एक जीरो कैंसिल हो गया क्योंकि कॉमन जीरो कट हो जाता है, तो यहाँ पे क्या रहेगा, सिर्फ एक्स रहेगा। X is equal to two hundred seventy divided by nine. अभी नाइन से ये ट्वेंटी सेवन डिवाइड होता है, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और ये zero as it is. X की वैल्यू क्या आ गई, thirty, x is equal to thirty आ गई। तो यहाँ पे हम लिखेंगे number of 50 rupee notes is equal to x is equal to 30. Example number 7 है, Virat made twice as many runs as Rohit. Virat ने जो रन किए हैं वो ट्वाइस है रोहित के कंपेयर में। The total of their score is two less than a double century. उन दोनों का टोटल स्कोर डबल सेंचुरी से 2 से लेस है। दोनों का स्कोर डबल सेंचुरी से 2 से लेस है, मीन्स व्हाट, 198 है। तो how many runs did each of them makes, तो उन दोनों ने कितने रन्स किए ये हमें निकालना है। पहले हम उनके रन्स के कंपैरिजन कर लेते हैं। यहाँ पे हमें राइट करना है पहले let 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 the runs scored by Rohit is equal to x. Suppose हम ये कंसिडर करते हैं कि रोहित ने एक्स ये रन किए हैं और विराट के रन रोहित के डबल है। सो विराट के रन कितने आएंगे यहाँ पे, टू एक्स आएंगे, क्योंकि एक्स को अगर हमने 2 से मल्टीप्लाई किया तभी वो डबल हो सकते हैं, इसीलिए हम विराट के रन्स कितने लेंगे, टू एक्स लेंगे। Then the runs scored by Virat is equal to two x. Okay, Virat के टू एक्स क्यों लिए समझ में आया, क्योंकि क्वेश्चन में ही बताया है रोहित के कंपेयर में विराट के रन्स ट्वाइस है। सो ट्वाइस मीन्स व्हाट, इसके एक्स है तो इसके two x. According to the question the total of their scores is two less than a double century. उनकी दोनों की टोटल स्कोर कितनी है, डबल सेंचुरी से 2 से लेस है। तो यहाँ पे बहुत ही इजी है, देखो रोहित का स्कोर एक्स है, विराट का स्कोर टू एक्स है, और दोनों की स्कोर की addition, double century means what, 200 रहती है डबल सेंचुरी, उससे 2 से लेस मीन्स व्हाट, उसमें से 2 सब्सट्रैक्ट करना होगा तो 198 आएगा और x प्लस टू एक्स कितने हो जाएंगे, थ्री एक्स हो जाएंगे। X की वैल्यू निकालनी है तो 3 को हमें उस साइड में शिफ्ट करना होगा। X is equal to 198 divided by 3। Okay, three one ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ार एटीन, नाइनटीन में से एटीन सब्सट्रैक्ट हो गए, 1 रह गया, one and eight eighteen, three six ज़ार एटीन, तो x is equal to sixty six ये वैल्यू आ गई। So runs scored by Rohit is equal to x is equal to 66. Runs scored by Virat is equal to 2x is equal to 200 into 60, 66, 2 6 are 12, 12 का 2 यहाँ पे कैरी 1, 2 6 are 12, 12 plus 1 13, 132. Virat के स्कोर 132 है और रोहित का स्कोर 66 है। तो यहाँ पे हमारा प्रैक्टिस सेट फिनिश हो रहा है। तो बच्चों कैसी लगी मेरी वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो, हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।